नव ग्रहों में शनिदेव को सबसे महत्वपूर्ण ग्रह माना गया है और ये सबसे मंद गति से चलने वाले ग्रह हैं। अब 17 जून को shani vakri होने वाले हैं, अपनी सबसे अधिक पावरफुल स्थिति में आने वाले हैं। तो इसका प्रभाव tula rashi के लोगों पर कैसा होने वाला है, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शनि के वक्री होने के tula rashi पर प्रभाव के बारे में। तो देखिए, नव ग्रहों में ये शनि एक पहले ऐसे ग्रह हैं, अकेले ऐसे ग्रह हैं जो सबसे मंद गति से चलते हैं। ये एक राशि में ढाई वर्ष तक रहते हैं, उसके बाद राशि बदलते हैं। अभी ये कहाँ हैं? अभी ये हैं अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में, जो कि शनि की अपनी राशि है, वहां ये हैं। लेकिन अब 17 जून को शनि जो हैं वो कुंभ राशि में ही वक्री हो जाएंगे। और मैं यहाँ आपको सबसे पहले बता दूं कि देखिए, वक्री होने पर शनि सामान्य स्थिति की तुलना में सबसे अधिक शक्तिशाली होते हैं और सबसे अधिक प्रभावशाली होते हैं और कई तरह के सकारात्मक और नकारात्मक परिणाम भी देते हैं, क्योंकि ये कर्म फलदाता हैं। कर्मों के हिसाब से व्यक्ति को फल देते हैं, इसलिए इनको न्यायाधीश कहा जाता है, इसलिए इनको कर्म फलदाता कहा जाता है। शनि की कोई भी स्थिति हो, शनि राशि बदले, नक्षत्र बदले, वक्री हो, मार्गी हो या अस्त हो, इनकी चाल में किसी भी तरह का परिवर्तन होता है तो व्यक्ति के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव इस शनि के परिवर्तन का देखने को मिलता है, क्योंकि व्यक्ति अपने पूरे जीवन कर्म करता है और उस कर्म के अनुसार उनका रिजल्ट तो शनि को ही देना है। तो अब शनि की जो वक्री अवस्था है ये 140 दिनों की रहेगी। 4 नवंबर तक शनि वक्री रहेंगे, उसके बाद मार्गी हो जाएंगे। तो 140 दिन शनि के वक्रस्थ रहने के बहुत ही प्रभावशाली दिन रहने वाले हैं। लेकिन मैं यहाँ tula rashi की बात कर रही हूं कि आपको किन चीजों से लाभ होगा, क्या आपको सावधानी रखनी है, कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहां शनि के वक्री होने का सबसे अधिक पॉजिटिव प्रभाव होता है। यहां मैं शेयर मार्केट से लेकर आपके बिजनेस के, आपकी दुकान के, आपकी नौकरी, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, यानी आपके जीवन के हर एक क्षेत्र के बारे में बताने वाली हूं और बहुत सी ऐसी चीजें बताने वाली हूं जो आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आप आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो tula rashi के जो जातक हैं वो ये समझ लें कि शनि आपके लिए योग कारक ग्रह हैं और कुंभ राशि में वक्रस्थ स्थिति में जाने वाले हैं।
तो यहाँ क्या-क्या स्थितियां आपकी बनने वाली हैं। सबसे पहली चीज तो क्या होगी, जो इस राशि के अविवाहित जातक हैं उनको अपने जीवन में प्रेम का अनुभव होगा। वो या तो प्रेम संबंध में जुड़ सकते हैं या फिर इस दौरान उनका दाम्पत्य जीवन भी शुरू होने के आसार बने हुए हैं। दाम्पत्य जीवन शुरू होने के यानी कि आपका रिश्ता पक्का होता है, विवाह की डेट आपकी फाइनल हो सकती है। तो ये समय ऐसे प्रेम की अनुभूति आप कर पाएंगे अपने होने वाले जीवन साथी के साथ बातें करके, वार्तालाप करके, कि सबसे सुखद अनुभव आपके लिए रहेगा। एक दूसरे से निकटता रहेगी, भावुक रहेंगे। इसके अलावा ये समय ऐसा भी है जो अचानक से होने वाली घटनाओं को दिखाता है। कैसी? अचानक से कोई बढ़िया नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है, अचानक से नौकरी जा भी सकती है, तो ध्यान रखना होगा ऐसा कोई कार्य ना करें जिसकी वजह से आपके जीवन में कुछ नेगेटिव बदलाव हो। अपने ऑफिस में, अपने कार्यालय में, अपने काम के क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में बस सावधानी रखनी है, किसी से बिना वजह की बातों से उलझना नहीं है, अपने काम की तरफ फोकस रहना है, तो आपको बहुत अच्छे प्रमोशन भी मिल सकते हैं। और अगर नौकरी आपके पास नहीं है तो बहुत अच्छी नौकरी का ऑफर भी आ सकते हैं, आपने अप्लाई किया हुआ है तो। और अगर आप नौकरी बदलने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपके लिए यही कहूंगी कि धैर्य रखें, 4 नवंबर का वक्त आने दें, शनि को वक्री से मार्गी होने दें, उसके बाद आप नौकरी बदलने के बारे में सोच सकते हैं। अभी आपके लिए वो ज्यादा फायदेमंद रहेगा कि जिस नौकरी को आप कर रहे हैं उसी नौकरी में बने रहें, वो आपके लिए फायदेमंद स्थितियां रहेंगी, क्योंकि यहाँ बहुत अच्छे योग हैं आपके उसी नौकरी में आगे चांस होने के। और जैसा कि मैं पहले बता चुकी, प्रबल योग बन रहे हैं इस अवधि में आपके विवाह के पक्के होने के, विवाह होने के। 4 नवंबर तक विवाह होने के बहुत अच्छे योग हैं। आर्थिक रूप से अगर देखा जाए तो आर्थिक रूप से समय बहुत अच्छा रहेगा, आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। इस समय आप अपनी संतान को सही दिशा देंगे, सही दिशा निर्देश देंगे और स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें, साथ में माता के स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना होगा। स्टूडेंट्स की मैं बात करूं तो देखिए, आपको अपनी जो फोकस है ना उसको बढ़ाना होगा। एकाग्रता की कमी हो सकती है, एकाग्रता की कमी होगी तो फिर थोड़ा दिक्कतें भी झेलनी पड़ सकती हैं। तो अपनी एकाग्रता को आपको बढ़ाना है, ध्यान रखना है कि जब आप आज में काम करेंगे तब आपको कल उसका लाभ भी मिलने वाला है। अब मैं आपको बताऊंगी किन किन चीजों में आपको ज्यादा लाभ होंगे, क्योंकि शनि का कुंभ राशि में वक्री होना आपके लिए कुछ ऐसे क्षेत्रों में लाभदायक स्थितियां बनाएगा। अगर आप इन फील्ड्स में जुड़े हैं, इन फील्ड में आप काम करते हैं, तो समझ लीजिए ये 140 दिन आपके लिए जबरदस्त लाभ देने वाले कामकाज के द्वारा आपको ऊंची पदवी पर ले जा सकते हैं। सबसे पहली चीज है अब यहाँ कि अगर आप फुटवियर उद्योग से जुड़े हैं, फुटवेयर उद्योग के जुड़े हैं, आपका शोरूम है, आपकी दुकान है, तो वहां आपको बहुत अच्छी तरक्की, बढ़ोतरी, आपकी इनकम बहुत अधिक बनती दिखाई देगी, बिक्री ज्यादा होगी।
दूसरा, तेल का, गैस का जुड़ा हुआ कोई भी कार्य करते हैं, कोई भी बिजनेस करते हैं या इससे रिलेटेड कोई कार्य करते हैं तो भी आपका अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, अपने धन में वृद्धि होते हुए देखेंगे। इसके अलावा क्या है, आप खनन या लोहे के जुड़ा हुआ, आयरन जिसको बोलते हैं, लोहे से जुड़ा, चमड़ा, पेट्रोलियम, इन सभी क्षेत्रों से जुड़े कामों में आपको तेज गति देखने को मिलेगी। इनसे जुड़े हुए जो कार्य करते हैं बहुत अच्छा मिलेगा। और इसके अलावा और भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो बहुत अच्छी रहेंगी, जैसे जो इलेक्ट्रिक के तौर पर कार्य करते हैं, आप इलेक्ट्रिक के काम से जुड़े हैं तो उनके लिए भी यहाँ चीजें जो हैं वो बहुत अच्छी रहने वाली हैं। या फिर आप न्यायिक प्रणाली से जुड़े हैं या आप एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं, लॉ कर रहे हैं, न्यायिक एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं, तब आप ज्यादा से ज्यादा फोकस रख पाएंगे और अच्छे रहेंगे। एक चीज और मैं यहाँ बताना चाहूंगी कि शनि का यहाँ कुंभ राशि में वक्री होने से अगर शेयर मार्केट से आप जुड़े हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो किन किन चीजों में ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। एक तो बैंकिंग सेक्टर हो गया, एक फाइनेंस कंपनी हो गई, और देखिए यहाँ एक तंबाकू इंडस्ट्रीज, इनमें आपको तेजी देखने को मिल सकती है इन 140 दिनों में। और इसके अलावा रबर इंडस्ट्री हो गई, और इंडस्ट्री हो गई, इनमें भी अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। या फिर लेदर फुटवेयर इंडस्ट्री हो गई, इनमें बहुत अच्छी बढ़त आपको देखने को मिलेगी। तो इनमें अगर आप इन्वेस्टमेंट आपने किया हुआ है तो अपनी नजरें बनाकर रखें, एकदम से ऐसा उछाल आ सकता है जहां आपके वाह वाही आपको मिल जाए, ऐसी स्थितियां आपके लिए हो सकती हैं। अब किन चीजों में आपको सावधानी रखनी है, कौन सी चीजें आपके लिए सावधानी पूर्वक होने वाली हैं, ये आप समझ लीजिए। अगर आप पहले से प्रेम संबंध में हैं तो तनाव बढ़ सकता है, ध्यान रखें। अपने प्रिय को समझाने की कोशिश करें। गलत फहमियां बढ़ सकती हैं, परिपक्व रिश्ते को भी नहीं संभाल पाएंगे, वहां स्थितियां ऐसी हो सकती हैं, बिखराव की स्थिति आ सकती है। तो इस दिशा में आपको विशेष तौर से प्रयास जरूर करने होंगे। दूसरा, अपना स्वास्थ्य, अपनी माता का स्वास्थ्य ध्यान रखना है, इस चीज का भी ध्यान रखें आप। बाकी अगर मैं उपाय की बात करूं, क्या उपाय कर सकते हैं, तो शनिवार के दिन आप किसी भी एक शनिवार के दिन, महीने में एक शनिवार के दिन तो आप जरूर करें इस कार्य को, एक रुद्राभिषेक आप करा दें, बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।